Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर, और आज मैं कंटिन्यू करूंगी हमारी English की क्लास 11th की जो इलेक्टिव बुक है Woven Words, उसका chapter number 4 The Adventure of the Three Garridebs का पार्ट नंबर थ्री, पार्ट नंबर 3। तो अगर आपने मेरा पार्ट 1 एंड पार्ट 2 का video नहीं देखा है तो जल्दी से जाइए और देख के आइए, ताकि आपको क्लियर, क्लियरली समझ में आ जाए कि पार्ट 3 में हम क्या पढ़ रहे हैं। So let's begin with part number 3। Holmes was up and out early. अब ये हम आगे की स्टोरी पढ़ रहे हैं कि अब होम्स यानी जो शर्लॉक होम्स जो हमारे डिटेक्टिव हैं वो आगे की स्टोरी कंटिन्यू कर रहे हैं और आगे का केस मैटर जो है पूरा उसको सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। तो बस अगले ही दिन, ये उस दिन की बात है जिस दिन नाथन गैरिडेब बर्मिंघम जा रहा था हावर्ड गैरिडेब से मिलने। ओके, तो बस उस दिन सुबह जल्दी से उठ के वो घर के बाहर निकल गया होम्स कुछ पता लगाने के लिए। When he returned at lunch time, I noticed that his face was very grave. और जब लंच टाइम तक, खाने के टाइम तक वो घर आया तो I notice यानी डॉक्टर वॉटसन जो उनके फ्रेंड पार्टनर जो है डिटेक्टिव के बिजनेस में, उनका, उन्होंने नोटिस किया कि जब घर आए होम्स तो उनका चेहरा काफ़ी ग्रेव था, यानी काफ़ी सीरियस एक्सप्रेशंस थे उनके फेस पे। This is a more serious matter than I had expected, Watson, said he. It is fair to tell you, though I know it will, uh, it will only be an additional reason to you for running your head into danger. I should know my Watson by now, but there is danger and you should know it. तो जैसे ही घर आए वॉटसन, सॉरी शर्लॉक, तो उन्होंने वॉटसन को बताया कि वॉटसन ये जो पूरा गैरिडेब्स वाला केस है ये बहुत डेंजरस, बहुत खतरनाक केस है। मैं तुम्हें ये सब फालतू की टेंशन देके और तुम्हारे दिमाग को चलाने की मेरी कोशिश नहीं है कि तुम टेंशन लो या क्या, बट मैं फिर भी तुम्हें बताऊंगा कि हम लोग बहुत ज़्यादा डेंजरस केस में हैं वॉटसन, कुछ खतरनाक चीज़ें जुड़ी हुई हैं हमारे केस से related. Well, it is not the first we have shared, Holmes. I hope it may not be last. What is in particular danger this time? तो वॉटसन कहते हैं कि अरे होम्स, हम कौन सा कोई पहला केस सॉल्व कर रहे हैं, कोई पहली चीज़ डिस्कस कर रहे हैं, और I hope कि ये हमारी लास्ट भी ना हो, तो प्लीज़ तुम मुझसे डिस्कस करो कि पर्टिकुलरली क्या डेंजर है इस बार इस केस में। तो होम्स कहता है we are up against a very hard case. I have identified Mister John Garrideb, counsellor at law. He is none other than Killer Evans of sinister and murderous reputation. तो अब बताता है हमें होम्स, होम्स बताता है वॉटसन को कि जिसको मैंने पहचान लिया है कि जो जॉन गैरिडेब अमेरिकन है, जो अपने आप को काउंसलर एट लॉ बताता है, आ, वो और कोई नहीं, वो किलर इवांस है। यानी जॉन गैरिडेब उसका असली नाम नहीं है, उसका नकली नाम है, उसका रियल नाम है इवांस, और वो एक किलर है, यानी वो मर्डरर है, यानी उसने मर्डर्स किए, लोगों के कत्ल किए, और वो एक ऑफ सिनिस्टर, सिनिस्टर यानी giving the impression that something harmful is going to happen, यानी सिनिस्टर का मतलब कोई ऐसा इंप्रेशन दे रहा था होम्स उस वक्त कि कुछ डेंजरस, कुछ हार्मफुल हमारे साथ हो सकता है।
I fear I am none the wiser. तो यहाँ पे वॉटसन कहता है कि मैं बिल्कुल वाइज नहीं हूँ, वाइजर नहीं हूँ, यानी मैं तो बिल्कुल इंटेलिजेंट ही नहीं हूँ यार। होम्स, मैं तो पता ही नहीं लगा पाया जो तुमने सारी चीज़ें पता लगा ली उसके बारे में, जॉन के बारे में। तो अब होम्स कहता है, आ it is not part of your profession to carry about a portable Newgate calendar in your memory. तो होम्स एक छोटा सा ताना मारते हुए सरकास्टिकली वॉटसन को कहता है, हाँ हाँ ये अभी तुम्हें बहुत सीखना बाकी है, कैलेंडर में जैसे बहुत सारी चीज़ें डेट्स हम याद करके रखते हैं, तुम्हारे दिमाग में अभी याद नहीं होंगे क्योंकि अभी तुम्हें और सीखना है इस प्रोफेशन में। I have been down to see friend Lestrade at the yard. तो होम्स बताता है वॉटसन को कि मैं कहाँ गया था अपने एक फ्रेंड से मिलने जिसका नाम है लेस्ट्रेड, और मैं उससे कहाँ मिला, यार्ड में, यानी कि ऐसे खुले मैदान में मिला। और ये जो लेस्ट्रेड है ये कौन है, ये एक पुलिस ऑफिसर है। कौन है? पुलिस ऑफिसर है। तो कहता है मैं अपने इस लेस्ट्रेड नाम के पुलिस ऑफिसर फ्रेंड से आज सुबह यार्ड पे मिलने गया था। There may be an occasional want of imaginative intuition down there, but they lead the world <coughs> for thoroughness and method. I had an idea that we might get on the track of our American friend in their records. तो कहता है ये जो मेरा पुलिस ऑफिसर फ्रेंड है इसके पास बहुत सारे रिकॉर्ड्स हैं पुराने, तो मैंने सोचा इनके रिकॉर्ड्स में चेक करता हूँ कि जॉन गैरेडेब नाम का कोई इंसान है कि नहीं, और है तो क्या उसके कोई क्रिमिनल बैकग्राउंड है क्या, क्या वो कोई चोरो चक्का है कि क्या है, एटलीस्ट कुछ तो मुझे पता चल जाएगा। तो कहता है जब मैंने इस अमेरिकन फ्रेंड जॉन गैरेडेब के बारे में ट्रैक निकाला, पूरा रिकॉर्ड निकाला, तो वहाँ से मुझे पता चला कि भैया ये तो किलर इवांस है, ये कोई जॉन गैरेडेब वैरेडेब नहीं है। Sure enough, I found his chubby face smiling up at from the rogues portrait gallery. अब ये गैलरी क्या है, जब भी आप पुलिस स्टेशन पे जाते हो तो आप बैठते हो तो वहाँ पे एक गैलरी एक ऐसा बना रहता है जहाँ पे उन सारे कैदियों की और क्रिमिनल्स की पिक्चर लगी रहती है उनके नाम के साथ जो वांटेड होते हैं, यानी जो फरार हो जाते हैं। तो कहता है मैं वहीं बैठा था, डिस्कस कर रहा था, और वहीं पे इस जॉन गैरेडेब की फोटो लगी थी गैलरी में, और वो वांटेड वाले उसमें कि भैया तलाश करना, ये फरार हो गया। कहता है वहाँ मैंने देखा स्माइल करते हुए बढ़िया उसकी मुझे ये फोटो दिखी, तो मैंने तब देखा कि अरे ये तो भाई वांटेड में, यानी ये तो कोई क्रिमिनल है। James Winter alias Moorcroft alias Killer Evans was the inscription below, यानी कि तीन तीन नाम लिखे हुए थे उसके फोटो के नीचे, यानी उसने कितनी बार अपना नाम बदला। वो जेम्स विंटर नाम उसने पहले रखा, फिर उसने अलियाज यानी उर्फ मॉरक्रोफ्ट, बाद में उसने अपना नाम बदल के मॉरक्रोफ्ट कर दिया, अलियाज यानी उर्फ किलर इवांस, ये सब उसके नाम है, ये सब इंस्क्रिप्शन बिलो यानी ये सब उसकी फोटो के नीचे उसके जाली नाम लिखे हुए थे। Holmes drew an envelope from his pocket, और फिर होम्स ने अपने पॉकेट से एक लिफाफा निकाला वॉटसन के सामने। I scribbled down the few points from his dossier. Scribbled यानी कि राइट इन हरी, जल्दी जल्दी से ऐसे लिख लेना। और डॉजियर का मतलब क्या होता है, a document about a person. तो कहता है कि जब मैं अपने फ्रेंड पुलिस ऑफिसर फ्रेंड के पास गया था तो मैंने जो उसका डॉजियर था यानी वो जो डॉक्यूमेंट था जिसमें पूरी ये जॉन गैरेडेब नाम का जो ये बहरूपिया है इसके बारे में जो पूरी इन्फॉर्मेशन थी उसके पूरे डॉक्यूमेंट से मैंने जल्दी जल्दी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैंने लिख लिए ताकि हमारे केस में काम आए। एज एट 44, तो उसने क्या क्या लिखा कि इसकी एज कितनी है, 44 इयर्स का है ये जॉन गैरिडेब। नेटिव ऑफ शिकागो, और कहाँ का रहने वाला है, शिकागो, यानी वही America. Known to have shot 3 man in the states, और इसने 3 लोगों का मर्डर कर चुका है ये अपनी स्टेट में। शॉट यानी बंदूक मार दी है इसने। Escape from penitentiary through political influence. Penitentiary का मतलब क्या होता है, प्रिजन या जेल। और फिर 3 लोगों का कत्ल करके ये जेल से फरार है, एस्केप यानी भाग निकला है। और कैसे भाग निकला, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की वजह से, यानी कुछ पॉलिटिकल लोगों ने इसकी मदद करी और ये जेल से भागा हुआ कैदी है और पुलिस अब भी इसकी तलाश में है। केम टू लंदन इन 1893, और ये लंदन में अभी 2 दिन पहले नहीं आया है, ये 1983 में लंदन आया था। Shot a man over cards in a night club in the Waterloo Road in January 1895। तो कहता है जनवरी 1895 में एक नाइट क्लब में जहाँ पे डांस पार्टी लेकर चलता है, वहाँ पे कार्ड्स के ऊपर यानी पत्ते खेलते वक्त एक इंसान से इसकी लड़ाई हो गई और उसने वहीं पर ही खुलेआम सबके सामने उस आदमी को शूट कर दिया और उसका कत्ल कर दिया इसने। मैन डाइड, और वो इंसान मर गया। But he was shown to have been aggressor in the row. Aggressor मतलब क्या होता है, a person who attacks the other person first, यानी वो इंसान जो लड़ाई में पहले अटैक करता है सामने वाले इंसान पे। तो भाई क्या हुआ, ये वो जो मैन को इसने मारा था नाइट क्लब में, वो मर तो गया, लेकिन इसने क्या शो कर दिया पुलिस वालों के सामने कि भाई वो अग्रेसर था, उसने पहले मेरे ऊपर अटैक किया तो अपने आप को बचाने के लिए मैंने उसको गोली मार दी। तो उसने ये प्रूफ कर दिया था उस वक्त 1895 में। Dead man was identified as Roger Presbury, और वो जो मैन था जिसको इसने मारा था वो कौन था, उसका नाम क्या था, रॉजर प्रेसबरी। नाउ ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है हमारी पूरी स्टोरी का। और ये रॉजर प्रेसबरी कौन था, famous as forger and coiner in Chicago. Forger कौन होता है, फॉर्जर वो इंसान होता है जो नकली नोट, जाली नोट बनाता है। A person who produces false copies या it's a fake person. Fake यानी कि एक फ्रॉड इंसान जो पैसों की और करेंसी की, सिक्कों की जाली नोट या जाली पैसे बनाता है। तो वो बता रहा है कि भाई जिस इंसान को ये हमारे जॉन गैरिडेब ने मारा था 1895 में, वो रॉजर प्रेसबरी था जो खुद एक क्रिमिनल था, यानी वो फॉर्जर था शिकागो में, यानी कि जाली नोट बनाता था। Killer Evans realised in 1901, released. अब इसको मार के जेल चला गया था भाई, और फिर जेल से रिलीज कब हुआ था, 1901 में। ये किलर इवांस उर्फ हमारे जॉन गैरिडेब 1901 में रिलीज हो गए थे, जेल से छूट गए थे।
Has been under police supervision since, but so far as known has led to lead and led an honest life. तो तब से लेके आज तक ये पुलिस सुपरविजन में तो है, यानी पुलिस इस पर निगरानी तो रखती है, ये छूटा भी हुआ है, जेल में नहीं है, क्योंकि पुलिस को लगता है अब ये एक ऑनेस्ट लाइफ, एक सच्चे इंसान की तरह, गुड मैन की तरह लाइफ जी रहा है। Very dangerous man, usually carries arms and is prepared to use them. That is our bird, Watson, a sporting bird, as you must admit. Arms का मतलब क्या होता है? वेपन्स, यानी हथियार। तो यहाँ पे हमें शर्लॉक बताते हैं कि वो वॉटसन जो वो इंसान है ना, बहुत खतरनाक इंसान है, हमेशा अपने साथ अपने हथियार रखता है और रेडी रहता है अपने हथियारों को यूज़ करने के लिए। और वॉटसन यही हमारी चिड़िया है, यही हमारी बर्ड है जिसको हमें शूट करना है। जब भी हम पुराने लोग जब भी हंटिंग करने जाते थे बर्ड की, तो अपनी चिड़िया को यूँ गोली मारते थे हंटिंग करने के लिए शिकार पे। तो कहता है बस यही हमारा शिकार है वॉटसन, यही हमारी चिड़िया है, एंड I must admit कि यही कुछ दिक्कत वाला इंसान है। डेफिनेटली अब पता चल गया, अब हमें पता चल जाएगा कि पूरा मैटर क्या है। But what is his game? अब वॉटसन पूछता है पर इसका ये पूरा गेम है क्या, एक्चुअली दिक्कत है क्या? भाई ये तो समझ में आ गया, इसकी पूरी हमको, अ, इतिहास, इसका कच्चा चिट्ठा पता चल गया कि ये जॉन गैरिडेब नहीं है, पर ये सब ये क्यों कर रहा है ये तो हम पता करें। तो होम्स कहता है well it begins to define itself. I have been to the house of agents. Our client, as he told us, has been there 5 years. It was unlet for a year before then. Unlet का मतलब क्या होता है? Rented out. तो कहता है वॉटसन अब सब कुछ अपने आप तुम्हें समझ में आएगा, अब देखो मैं तुम्हें बताता हूँ। कहता है मैं उस एजेंट के हाउस गया था। किसके एजेंट के घर? हम नाथन गैरेडेब के घर में गए थे और मैंने उससे पूछा था ना कि तुम्हारा एजेंट कौन है, तो उसने बोला पास में ही रहते हैं वो दोनों। उस दिन घर बंद था। कहता है मैं उनके घर गया था, उनके मकान मालिक के घर गया था और वहाँ जाके मुझे पता चला कि नाथन गैरेडेब तो उस घर में सिर्फ 5 साल से रह रहा है और उसके 1 साल पहले से ये घर रेंटेड आउट था, यानी कि अनलेट था, किसी और इंसान को रेंट पे, किराए पे ये घर दिया हुआ था। द प्रीवियस टेनेंट, जो पुराना किराएदार था, was a gentleman at large named Waldron. तो जिस घर में नाथन गैरेडेब 5 साल से रह रहा है, उसके पहले से एक जो दूसरा गैरेड, एक जो दूसरा इंसान रहता था वो एक लार्ज जेंटलमैन था, यानी लंबी हाइट का जेंटलमैन था जिसका नाम था वॉल्ड्रन, वो रहता था। ऐसा मुझे मकान मालिकों से पता चला। Waldron's appearance was well remembered at the office. और जो उनका ऑफिस है नीचे उस पूरे बिल्डिंग का जहाँ पे नाथन गैरेडेब रहता है, उसका जो अपीयरेंस है वॉल्ड्रन का, सबको आज तक याद है कि वॉल्ड्रन कैसा दिखता था। He had suddenly vanished and nothing more been heard of him. Office से बस मुझे ये पता चला कि वॉल्ड्रन सडनली गायब हो गया, किसी को उसके बारे में आज तक अब कुछ पता नहीं चला, ना किसी ने उसके बारे में कुछ सुना है। तो ये सब चीज़ें इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करके आया था शर्लॉक, जिस दिन वो सुबह जल्दी निकल गया था।
He was a tall bearded man with dark features. तो ऑफिस से उसको ये पता चलता है कि वॉल्ड्रन का अपीयरेंस कैसा है, वो टॉल मैन था, बियर्डेड मैन यानी उसकी दाढ़ी थी, एंड वेरी डार्क फीचर्स यानी उसके जो फीचर्स थे, नैन नक्षत्र थे, काफ़ी डार्क थे। नाउ प्रेसबरी, अब जो ये प्रेसबरी है जिसको मार डाला था नाइट क्लब में जॉन गैरेडेब ने इतने सालों पहले, the man whom killer Evans had shot was according to Scotland Yard a tall dark man with a beard. अब स्कॉटलैंड यार्ड यानी वो पुलिस ऑफिसर जिससे हमारा शर्लॉक होम्स मिलने गए थे और पता करा, तो उससे उसने जो पुलिस ऑफिसर ने इंफॉर्मेशन दी थी शर्लॉक होम्स को, उसको ये बताया था कि भाई जिस रॉजर प्रेसबरी को जॉन गैरेडेब यानी ये जो किलर इवांस है उस ज़माने में उसने जिसको मारा था, वो एग्जैक्टली उसने भी क्या, अ, अपीयरेंस बताया प्रेसबरी का कि वो तो काफ़ी, अ, टॉल मैन है, डार्क मैन है, उसकी बियर्ड थी। तो बेसिकली शर्लॉक होम्स किस, किन दो लोगों को बता रहे हैं कि ये दो लोग एक ही हैं, एक रॉजर प्रेसबरी, रॉजर प्रेसबरी वो इंसान इसको मार डाला था नाइट क्लब में किलर इवांस ने, ये एग्जैक्टली सेम दिखता है किसकी तरह, वॉल्ड्रन की तरह, जो टेनेंट यानी किराएदार था नाथन वाले घर में पांच साल पहले। इन दो लोगों का appearance, tall, dark features, beard same है। रॉजर प्रेसबरी का अपीयरेंस किसने बताया, पुलिस ऑफिसर ने बताया था, और वॉल्ड्रन के अपीयरेंस के बारे में किसने बताया, जो ऑफिस था वहां से। तो दोनों जगह से जब पता करके यहाँ ये इसका अपीयरेंस पुलिस ने बताया शर्लॉक होम्स को, और ये कैसा दिखता था वॉल्ड्रन वो ऑफिस से पता चला, क्योंकि सबको याद था कि वॉल्ड्रन कैसा दिखता है। तो इन दो जगह से पूछताछ करके जब शर्लॉक होम्स आया तो उसको ये ज़रूर समझ में आ गया कि जो रॉजर प्रेसबरी और जो वॉल्ड्रन है ये शायद एक ही इंसान है, क्योंकि दोनों का जो अपीयरेंस है वो सेम पता चला है। As a working hypothesis, I think we may take it that Presbury, the American criminal, अब ये जो रॉजर प्रेसबरी है ये भी क्रिमिनल ही था क्योंकि जाली नोट बनाता था, used to live in that very room which our innocent friend now devotes to its museum. So at last we get a link, you see. Hypothesis का मतलब assumption, यानी आपको ही पहले से अज्यूम कर रहे हो। तो शर्लॉक होम्स कहता है अगर मैं अभी अज्यूम करूं तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो रॉजर प्रेसबरी है जो कि क्रिमिनल था, और ये जो वॉल्ड्रन है जो नाथन गैरेडेब वाले हाउस में पांच साल पहले रहा करता था, ये दोनों एक ही आदमी है, ये दोनों एक ही आदमी है। इन दोनों नामों में से इसका एक नाम रियल है। तो रॉजर प्रेसबरी रियल नेम था, सिर्फ जो वो उस घर में रहता था तो उसने नाम बदला अपना और नाम रखा वॉल्ड्रन, नहीं तो रॉजर प्रेसबरी ही उसका रियल नेम था।
तो होम्स कहता है देख लो वॉटसन, हमें यहाँ पे एक लिंक मिल गई, यानी एक सुराग मिल गया है। फिर वॉटसन कहता है एंड द नेक्स्ट लिंक, अब नेक्स्ट लिंक क्या, अब नेक्स्ट क्या करने वाले हैं हम? तो आगे पढ़ते हैं। Well we must go now and look for that. तो होम्स कहता है चलो चलें, ढूंढें, लिंक ढूंढें। He took a revolver from the drawer and handed to me. Drawer में से एक रिवॉल्वर, एक बंदूक निकाली होम्स ने और वॉटसन के हाथ में दे दी कि रख लो भाई, जॉन गैरेडेब है उर्फ इवांस किलर है, वो वो वेपन रखता है तो हमें अपनी सेफ्टी के लिए रखना है। I have my old favourite with me. तो होम्स कहता है मेरे पास मेरी फेवरेट वाली रिवॉल्वर बंदूक अपने हाथ में है, तुम ये वाली अपने पास रखो। तो अब हम दोनों के पास कुछ ना कुछ वेपन है। If our Wild West friend tries to live upon his nickname we must be ready for him. तो कहता है ये जो हमारा वाइल्ड वेस्ट फ्रेंड, ये जो अमेरिकन जॉन गैरेडेब है, अगर ये अपने निक नेम किलर पे एक नाम पे खरा उतरता है और हम पे अटैक करने की कोशिश करता है तो हम उसके लिए रेडी रहेंगे क्योंकि हमारे पास भी रिवॉल्वर है। I'll give you an hour for a siesta, Watson, and then I think we it will be time for our Ryder Street adventure. तो वो वॉटसन के से कहता है कि वॉटसन मैं तुम्हें एक घंटा देता हूँ सिएस्टा के लिए, यानी एक आफ्टरनून नैप की, थोड़ी देर तुम रेस्ट कर लो, सो लो, और उसके बाद हम रेडी हैं राइडर स्ट्रीट एडवेंचर के लिए, यानी कि नाथन गैरेडेब का घर जो था वो राइडर स्ट्रीट रोड पे ही था। तो कहता है बस वहीं चलना है उसके घर और पूरा खोजबीन करनी, क्योंकि हमें वहीं सब पता चलेगा, सुराग वहीं से मिलेगा। तो हम वहाँ पे एडवेंचर के लिए रेडी हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं शर्लॉक होम्स को ये श्योरिटी है, उसको पता है कि हम जाएँगे जब नाथन गैरेडेब के घर में तलाशी लेने, ढूँढने, कुछ अ, सुराग ढूँढने, तो जॉन गैरेडेब वहाँ ज़रूर आएगा, क्योंकि उसने किसी ना किसी तरीके से नाथन गैरेडेब को अपने कमरे से बाहर निकाल के किसी बहाने से भेज दिया है बर्मिंघम। तो वो चाहता है वो ज़रूर आएगा वहाँ पे, क्योंकि वहीं पर ही उसका कुछ राज छुपा है। तो हम छुप के देखेंगे कि वो क्या कर रहे हैं। It was just 4 o'clock when we reached the curious apartment of Nathan Garrideb. Mrs. Missus Saunders, the caretaker, was about to, about to leave, but she had no hesitation in admitting us, for the door shut with a spring lock, and Holmes promised that promised to see that all was safe before we left. तो बस शाम के 4 बज गए और ये लोग फाइनली उस जगह पहुँच गए, वॉटसन एंड होम्स, कहाँ? नाथन गैरेडेब के घर में। और जो मिसेस सॉन्डर्स जो केयर टेकर है, उन्होंने बोला कि हाँ ये लो चाबी, बस आप, अ, ये जो स्प्रिंग लॉक है, इस तरीके के ये जो स्प्रिंग लॉक है, कहता है इसको, बोलती है इसको अंदर से लॉक करना ताकि सेफ्टी रहे और यहाँ से कोई कुछ चोरी नहीं उठाए। तो होम्स ने उसको प्रॉमिस किया सॉन्डर्स को कि ठीक है ठीक है, हम देखेंगे कि सब कुछ सेफ है बिफोर we लिफ्ट, कि हमारे जाने से पहले सब कुछ सेफली, सारा उसका म्यूजियम वैसे का वैसा ही है नाथन का।
Shortly afterwards the door closed, uh, closed, her bonnet passed the bow window and we knew that we were alone in the lower floor of the house. फिर जैसे ही कमरा बंद किया तो जो बे विंडो जो खिड़की थी उसके ऊपर से एक बोनट जाते हुए दिखा, बाहर से ऐसे परछाई दिखी कि कोई बोनट जा रहा है। बोनट यानी जो उसने ये ऐसी कैप पहनी हुई है। A woman's hat tied under the chin. तो कहता है कि जो बोनट उसने पहना हुआ था ऐसा लगा कि वो निकल गई। तो अंदर खड़े हुए ये लोग समझ गए कि हाँ परछाई निकल गई यानी सॉन्डर्स चली गई। अब उस ग्राउंड फ्लोर पे, उस लोअर अपार्टमेंट के जो फ्लोर पे हम अकेले हैं, कोई नहीं है, तो अब हम अपनी तलाशी स्टार्ट कर सकते हैं। Holmes made a rapid examination of the premises, और होम्स ने जल्दी से पूरा प्रीमाइसेस यानी पूरे कमरे का जल्दी एग्जामिनेशन किया कि ढूंढ लिया हर चीज़ क्या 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 है। There was one cupboard in the dark corner which stood a little from the wall. तो एक बड़ा सा कबर्ड था जो वॉल यानी दीवार से थोड़ा आगे था, तो ये लोग जल्दी से जाके उस कबर्ड के पीछे छुप गए दोनों। It was behind this that we eventually crowd, crouched while Holmes in a whisper outlined his intentions. और ये लोग चुपके से छुप गए उस कबर्ड के पीछे और धीरे धीरे होम्स विस्पर यानी फुसफुसाहट करके जो होम्स है वो वॉटसन को हिज इंटेंशंस बता रहा था। अब ये हिज कौन है यहाँ पे? जॉन गैरेडेब, कि अब जॉन गैरेडेब के क्या इंटेंशंस हैं, यानी अब वो क्या करने वाला है और क्या कर सकता है। धीरे धीरे होम्स पूरा छुप के बता रहा था वहां पे वॉटसन को। तो वो सारे इंटेंशंस बता रहा था जॉन के। क्या इंटेंशंस थे जॉन के, अब बताएगा Holmes. He wanted to get our amiable friend out of this room, that is very clear. तो अब होम्स बोलता है, अ, नाथ, अ, होम्स बोलता है वॉटसन को कि ये बात तो बिल्कुल क्लियर है कि वो हमारा एमिएबल, अ, एमिएबल फ्रेंड जो हमारा नाथन गैरेडेब है वो हमारा दोस्त है, वो तो सही है, वो उस मैटर में कहीं कुछ नहीं है। कहता है वो जॉन कहीं ना कहीं बस इसको इस कमरे से बाहर निकालना चाहता था। As the collector never went out, it took some planning to do it. क्योंकि जो कलेक्टर है, सामानों का जो कलेक्टर है नाथन गैरेडेब, वो उस कमरे से जाता ही नहीं था, तो उसको ऐसे निकालने के लिए जॉन गैरेडेब ने पूरी प्लानिंग करी है। तो जो गैरेडेब्स वाली स्टोरी है ये सिर्फ इसको कमरे से बाहर निकालने की थी, असली पिक्चर कुछ और है। The whole of this Garrideb invention was apparently for no other end. ये जो पूरा गैरेडेब का इन्वेंशन, जो पूरी स्टोरी करी है, इसका कोई अदर एंड नहीं है, यानी इसका कोई मतलब नहीं है। ये फालतू की स्टोरी थी बस नाथन गैरेडेब को उस कमरे से बाहर निकालने के लिए। I must say Watson that there is a certain devilish ingenuity about it, even if the queer name of the tenant did give an opening which he could hardly have expected. Ingenuity का मतलब क्या होता है? क्लेवर क्रिएटिविटी, समझदार क्रिएटिविटी। तो हो-, वो, होम्स जो है वो वॉटसन से कहता है कि वॉटसन मैं तो तुम्हें बिल्कुल ही कहूँगा कि जो डेविलिश, ये जो, जो बिल्कुल, अ, डेविल वाला काम किया है हमारे जॉन गैरेडेब ने, बहुत क्लेवर क्रिएटिविटी, कितनी क्रिएटिवली, कितने दिमाग से उसने नाथन गैरेडेब को यहाँ से बाहर निकाला है। और सोचो कभी नाथन गैरेडेब ने सोचा भी नहीं होगा कि जस्ट बिकॉज मेरा सरनेम में गैरेडेब है, मैं मतलब एक्सपेक्ट भी नहीं किया होगा कि कभी मेरे साथ कभी कुछ ऐसी ओपनिंग होगी या कभी मेरे साथ कुछ ऐसा होगा इस स्ट्रेंज नेम की वजह से।
He wove his plot with remarkable cunning. और उसने ही कौन, जॉन गैरिडेब ने अपना प्लॉट यानी अपना जो पूरा प्लान है वो किया, यानी पूरा बनाया है रिमार्केबल कनिंग, यानी बहुत चालाकी से उसने पूरी प्लानिंग करी है। तो ये होम्स बोलता है वॉटसन को। But what did he want? तो वॉटसन कहता है पर उसको आखिर चाहिए क्या, उसने पूरी कहानी ये फालतू की गैरिडेब वाली बनाई क्यों? <clears throat> Well, that is what we are here to find out. It has nothing whatever to do with our client so far as I can read the situation. तो होम्स कहता है बस वही पता लगाने हम यहाँ पे आए हैं और इस पूरी सिचुएशन को देख के इतना तो पता चल रहा है कि जो हमारा क्लाइंट है नाथन गैरिडेब, उसका इस मैटर में कोई लेना देना नहीं है, वो तो सिर्फ बेचारा कुछ बलि का बकरा बन गया। It is something connected with the man he murdered, the man who may have been his confederate in crime. There is some guilty secret in the room. तो कहता है ये नाथन गैरिडेब से इस केस का कुछ लेना देना नहीं है, लेना देना उस मैन से है हुम ही मर्डर्ड, यानी रॉजर प्रेसबरी का डेफिनेटली इस केस से कुछ लेना देना है क्योंकि उसका मर्डर कर दिया था किलर इवांस यानी जॉन गैरिडेब ने उस नाइट क्लब में, तो उसका डेफिनेटली कुछ लेना देना है। कॉन्फेडरेट का मतलब क्या है? पार्टनर। तो ये लोग ऐसा गेस कर रहा है, होम्स ऐसा गेस कर रहा है कि हो सकता है कि ये जो रॉजर प्रेसबरी है वो पार्टनर रहा हो किलर इवांस के किसी मैटर में, और हो सकता है दोनों बिजनेस पार्टनर्स की कुछ आपस में लड़ाई हो गई हो और उस नाइट क्लब में किलर इवांस ने मार दिया हो किसको, रॉजर प्रेसबरी को। तो कहता है कुछ गिल्टी सीक्रेट, इस कमरे में कुछ ना कुछ गिल्टी ऐसा सीक्रेट है जो हमें आज यहाँ पे पता चलेगा definitely. That is how I read it. At first I thought our friend might have something in his collection more valuable than he knew, something worth the attention of a big criminal. But the fact that Roger Presbury of evil memory inhabited these rooms points to some deeper reason. तो यहाँ पे होम्स कहता है कि that is how I read it, यानी जैसा मुझे समझ में आ रहा है उससे मुझे ये पता लगता है वॉटसन कि जो हमारा फ्रेंड है नाथन गैरिडेब, पहले मुझे लगा कि उसके पास कुछ ऐसा वैल्यूएबल, कुछ इतना कीमती कलेक्शन होगा जिसकी वजह से जॉन गैरिडेब उसको यहाँ से निकालना चाहता है और यहाँ से वो चीज़ चोरी कर लेगा। लेकिन जब मैंने उसका कुछ कलेक्शन देखा तो उसके कुछ कलेक्शन में था ही नहीं, सब फालतू की चीज़ें थी, कुछ भी वैल्यूएबल नहीं था। ऐसा कुछ वैल्यूएबल नहीं था कि इतने बड़े क्रिमिनल का अटेंशन जाए कि नहीं मुझे लेना है। डेफिनेटली इसी कमरे में पाँच साल पहले रॉजर प्रेसबरी उर्फ वॉल्ड्रन रहा करता होगा, उसी की कुछ मेमोरी यहाँ पे रही होगी और ऐसा कुछ सीक्रेट इस कमरे में है जिसके बारे में सिर्फ जॉन गैरिडेब को पता है। कोई डीपर रीजन, कोई वजह तो डेफिनेटली है। Well Watson, we can but possesses our souls in patience and see what the hour may bring. तो फिर वो वॉटसन को कहता है कि वॉटसन, हमें बस अपनी आत्माओं को थोड़ा पेशेंस, थोड़ी शांति रखनी होगी हमें, एंड देखें कि अगले घंटे, दो घंटे, तीन घंटे में क्या होता है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट जॉन गैरिडेब यहाँ पे आएगा अपना मकसद पूरा करने, इस कमरे से वो चीज़ लेने।
That hour was not long in striking. और जिस घंटे का उन दोनों को इंतजार था, होम्स एंड वॉटसन को, वो ज़्यादा दूर नहीं था, क्योंकि वो घंटा आ ही गया था, वो आवर आ ही गया था जब जॉन गैरेडेब एक्चुअली वहाँ आया। We crouched closer in the shadow as we heard the outer door open and shut. Then came the sharp metallic snap of a key and the American was in the room. इन दोनों को आवाज़ आई कि बाहर से किसी ने डोर खोला है, कोई अंदर आया है और दरवाज़ा बंद हुआ है, और अंदर से किसी ने चाबी घुमाई, यानी अंदर से किसी ने रूम लॉक कर दिया। और ये जो अमेरिकन जॉन गैरेडेब था वो आ गया, क्योंकि उसको पता था कि नाथन गैरेडेब इस वक्त घर में नहीं है, वो बर्मिंघम चले गया है। और ये दोनों छुप के अंधेरे में खड़े हो गए उस कबर्ड के पीछे। He closed the door softly behind him, took a sharp glance around him to see that all was safe, threw off his overcoat and walked up to the central table with the brisk manner of one who knows exactly what he has to do and how to do it. तो जैसे ही वो कमरे में आया, उसने शार्प लुक दिया कमरे में, मैंने देखा कि कोई खतरा तो नहीं है, कोई, कोई है तो नहीं कमरे में। और बस जैसे ही उसने देखा कि सही मौका, उसने अपना कोट उतारा और जल्दी से उस टेबल पे आ गया जहाँ पे बहुत कचरा कूड़ा पड़े रहता था, माइक्रोस्कोप रहता था, बस वो वहाँ पे आया। मतलब ऐसी फीलिंग थी उसके चेहरे को देख के कि इसको पता है कि मुझे अब क्या करना है और कैसे करना है। ब्रिस्क का मतलब वॉक क्विकली, जल्दी जल्दी वॉक करके टेबल तरफ आया, क्योंकि उसको पता था कि अब कोई नहीं है, सही मौका है, अब मुझे पता है मुझे क्या और कैसे करना है। He pushed the table to one side, tore up the square of carpet on which it rested, rolled it completely back, and then drawing a jimmy from his inside pocket, he knelt down and worked vigorously upon the floor. Jimmy क्या होता है? A short bar used by thieves to open something. ये जो इमेज आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हैं, लोहे की बड़ी सी स्टिक जो कर्व्ड है, इसको जिमी बोलते हैं। यूजुअली थीव्स यानी चोर इसको यूज करते हैं कुछ तोड़ के कोई चीज निकालने के लिए। ओके, तो जैसे ही वो उस टेबल तक गया, उसने वो टेबल पूरा खिसकाया। टेबल के नीचे कारपेट था, उसने वो कारपेट में से एक स्क्वायर पीस फाड़ के निकाला और फिर उसने अपने पॉकेट में से ये जिमी निकाला और तोड़ना और विगरसली यानी तेज तेज फ्लोर को ठोकना स्टार्ट किया ताकि फ्लोर में से कुछ टूटे। तो बेसिकली ये देख के उनको ये समझ में आ गया कि ये फ्लोर के नीचे भी कुछ है, शायद अंदर कोई रूम, कोई तहखाना है जहाँ ये अंदर जाने वाला है। Presently we heard the sound of sliding boards and an instant later a square had opened in the planks. Planks यानी लकड़ी के फट्टे। ओके, और फिर इन्होंने देखा कि एक स्क्वायर शेप में लकड़ी का फट्टा उसने खींच के बाहर निकाला है फ्लोर में से और साइड में रख दिया है। Killer Evans struck a match, lit a stump of candle and vanished from our view. और फिर उसने एक कैंडल जलाई, लिट यानी जलाई, मैच स्टिक यानी अपने मैचेस, मैचेस से, और वैनिश फ्रॉम आवर व्यू यानी हमारी नज़रों के सामने से गायब हो गया और अंदर उस रूम में या शायद उस तहखाने में चला गया।
Clearly a moment had come, और क्लियरली जिस मोमेंट का वॉटसन और शर्लॉक होम्स को इंतजार था वो मोमेंट आ ही गया। Holmes touched my wrist as, as a signal and together we stole across to the open trap door. Holmes ने वॉटसन के रिस्ट पे ऐसे इशारा दिया, सिग्नल दिया कि आओ, और वो जो ट्रैप डोर, वो जो डोर खुला है नीचे ज़मीन में, वो उसकी तरफ वहाँ पे चल के गए। Gently as we moved, however, the old floor must have creaked under our feet, for the head of our American peering anxiously round emerged suddenly from the open space. अब क्योंकि वो घर बहुत पुराना था और जो ज़मीन थी, जो फ्लोर था वो लकड़ी का था, जैसे जैसे ये दोनों वॉक करके उस तरफ जा रहे थे, क्रिक ऐसे लकड़ी की आवाज़ आई, क्योंकि पुरानी लकड़ी थी। वो अमेरिकन को पता चल गया कि कोई यहाँ है, तो उसने ऊपर देखा, जो स्क्वायर खुला हुआ था वो तो अंदर चला गया, तो ऊपर देखा कि अरे ये दोनों मुझे यहाँ से देख रहे हैं, समथिंग लाइक दिस। उसने देख लिया कि ये दोनों ऊपर से मेरे सामने खड़े हुए हैं। His face turned upon us with a glare of baffled rage, which gradually softened into a rather shameful grin as he realized that two pistols were pointed at his head. Baffled का मतलब होता है confused और grin का मतलब होता है smile while showing teeth. तो शुरुआत में जैसे उसने इन दोनों को देखा कि उसके ऊपर दो बंदूकें तान के ये दोनों खड़े हुए हैं, तो पहले वो थोड़ा कंफ्यूज हो गया कि अरे, फिर धीरे धीरे उसके चेहरे का जो एक्सप्रेशन था वो सॉफ्ट हो गया और वो शेमफुल ग्रिन में कन्वर्ट हो गया कि हम्म, मतलब तुम दोनों ने पकड़ ही लिया मुझे, तुम दोनों ने मुझे ढूंढ ही लिया, ऐसा एक्सप्रेशन आ गया, क्योंकि उसने देखा कि मेरे ऊपर दो पिस्टल्स ऐसे पॉइंट होके कोई दोनों, ये वॉटसन एंड शर्लॉक दोनों खड़े हुए हैं। Well, well, said he coolly as he scrambled to the surface. I guess you have been one too many for me, Mr. Holmes. फिर वो कहते हैं अरे अरे, बहुत कूल अंदाज में कूलली होके जैसे जैसे वो सरफेस यानी ऊपर तरफ स्क्रैम्बल होके आया, बाहर निकल के वो कहता है अब मुझे ऐसा लगता है आप लोग, you are too many for me, मतलब मैं अकेला, आप लोग मेरे खिलाफ दो दो लोग, मिस्टर होम्स आप लोग मेरे लिए काफ़ी टू मेनी हो भाई, ज़्यादा लोग हो गए यार। Saw through the game, I suppose, and played for me, for a sucker from the first. Well, sir, I hand it to you. You have me beat me. Sucker का मतलब क्या होता है? A person who acts foolishly but actually is a clever person. एक ऐसा इंसान जो शुरू से बहुत भोला भाला बनने की एक्टिंग करता है लेकिन एक्चुअली बहुत शातिर और क्लेवर होता है। तो बताता है फाइनली आपको मेरा जो गेम है समझ में आ गया है और, अ, मैंने जो भी प्ले किया, जो भी मैंने खेला शुरू से एक भोला भाला इंसान बन के, वो सब आपको समझ में आ गया। पर ठीक है, कोई नहीं sir, I hand it to you, मैं सब आपको देता हूँ क्योंकि अब आपने मुझे पकड़ लिया है। यू हैव मी बीट, यानी अब आपने मुझे पकड़ लिया है, आपने मेरे, मेरे इरादों को समझ लिया है, तो ठीक है भाई मुझे मारो मत ऐसा।
In an instant, he had whisked out a revolver from his breast pocket and had fired two shots. I felt a sudden short sear as if a red hot iron had been pressed to my thigh. Sear का मतलब क्या होता है? अ बर्न, यानी जब जलन जैसा, बर्न जैसा हो जाता है। ये बोलते बोलते जैसे वो बाहर निकला और एकदम से उसने अपने इस पॉकेट में से उसने अपनी, अ, जॉन गैरेडेब ने अपनी रिवॉल्वर निकाली और दो बंदूकें चला दी, और जिसमें से जो एक बंदूक थी वो डॉक्टर वॉटसन के थाइज यानी उनकी जांघ से होती हुई निकली। और सडनली डॉक्टर वॉटसन की जांघ में ऐसा उनको फील होने लगा थाइज पे कि उनको कोई बर्निंग सेंसेशन, जलता हुआ सेंसेशन फील हुआ। There was a crash as Holmes's pistol came down in the man's head. और उसी वक्त डॉक्टर वॉटसन को एक क्रैश की आवाज़ आई क्योंकि होम्स ने अपनी पिस्टल उठा के जॉन गैरेडेब के हेड पे मारी बहुत तेज, और उसी वक्त उसके पूरे सर पे से ब्लड निकलना स्टार्ट हो गया। I had a vision of him sprawling upon the floor with a blood running down his face while Holmes rummaged him for his weapons. Rummaged का मतलब सर्च, ढूंढा। तो जैसे ही उसका पूरा खून बहा, वो गिर गया ज़मीन पे, उसका सर फट गया बहुत ज़ोर से, और होम्स उसके पूरी बॉडी में और कपड़ों में चेक कर रहा था कि कहीं और वेपन्स या हथियार तो नहीं है इसके पास। Then my friend's wiry arms, wiry arms were round me and he was leading me to a chair. Wiry का मतलब स्ट्रॉन्ग। फिर डॉक्टर वॉटसन कह रहे हैं फिर जो मेरा फ्रेंड होम्स था उसने मुझे अपने आर्म्स में ऐसे पकड़ा, स्ट्रॉन्ग आर्म्स में, और फिर मुझे एक चेयर पे बिठाया क्योंकि मेरे थाइज में से भी ब्लड आ रहा था पूरा। You're not hurt, Watson. For God's sake, say that you're not hurt. तो होम्स कहता है वॉटसन कहीं तुम्हें लगी तो नहीं है, प्लीज़ तुम कहो कि तुम ठीक हो, तुम्हें नहीं लगी ऐसा कह दो please. It was worth a wound. It was worth many wounds to know the depth of loyalty and love which lay behind the cold mask. तो यहाँ पे डॉक्टर वॉटसन कहते हैं कि ये शब्द सुनने के लिए, होम्स के मुंह से ये शब्द सुनने के लिए एक चोट नहीं, ऐसी कई चोटें वर्थ इट है, यानी मेरे को मंजूर है, क्योंकि आज मुझे पता चला कि मेरी, हमारी फ्रेंडशिप में, अ, जो शर्लॉक होम्स है कितने लॉयल हैं और उनके मन में मेरे लिए कितना लव है, ये मुझे आज पता चल गया कि कोल्ड मास्क यानी इस सीरियस चेहरे के पीछे एक कितना नरम दिल है अपने दोस्त के लिए, ये मैंने आज देखा। The clear hard eyes were dimmed for a moment and the firm lips were shaking. वो जो आंखें जो हमेशा स्ट्रिक्ट रहती हैं, क्लियर रहती हैं, वो उस मोमेंट में जब मुझे लगी थी वो डिम एकदम ढल गई थी और उसकी आंखों में मुझे डर दिख रहा था, उस मुझे दिख रहा था कि कहीं मेरे फ्रेंड को कुछ होना चाहिए। वो स्ट्रॉन्ग लिप्स जो हमेशा ऐसे रहते हैं होम्स के, वो आज शेक यानी कांप रहे थे कि कहीं मेरा दोस्त मर ना जाए।
For the one and only time I caught a glimpse of a great heart as well as a great brain. और मैंने इस बार देखा कि कितना ग्रेट हार्ट और ब्रेन है हमारे शर्लॉक होम्स के अंदर, मैंने एक ही बार में देखा। All my years of humble but single-minded service culminated in that moment of revelation. Culminated यानी एंडेड, और रेवलेशन का मतलब क्या होता है? Disclosure of the quality of Holmes that he is a kind hearted person. तो कहता है इतने सालों में मुझे आज दिखा कि जो मेरा सिंगल माइंडेड, बिल्कुल माइंड में सीरियस थॉट लेने वाला <laughs> फ्रेंड शर्लॉक होम्स है, उसके अंदर एक काइंड हार्ट, एक, एक नरम दिल भी है जो हमेशा अपने सीरियस लुक्स के अंदर छुपा के रखता है। It's nothing Holmes, it's mere scratch. तो यहाँ पे डॉक्टर वॉटसन कहते हैं अरे नहीं नहीं होम्स, कुछ नहीं, सिर्फ एक स्क्रैच, एक खरोच ही है, तुम चिंता मत करो। He had ripped up my trousers with his pocket knife. You are right, he cried with an immense sigh of relief. It's just superficial. तो उसने अपने पॉकेट में से, होम्स ने एक छोटा सा पॉकेट नाइफ निकाला और थाइस के एरिया पे जो ट्राउजर था डॉक्टर वॉटसन का, उसको रिप किया, यानी फाड़ के देखा कि चोट कितनी लगी है और कितनी गहरी है। और फिर उसने देखा, ओ thank God Watson, तुम्हें कुछ नहीं हुआ, तुम सही कह रहे हो कि ज़्यादा कुछ नहीं है, जो वुंड है, जो चोट है वो सुपरफिशियल है, यानी कि नॉट टू डीप, इतनी गहरी चोट नहीं है। He, his face set like flint as he glared out our prisoner who was sitting up with a dazed face. Flint यानी एंग्रीली, गुस्से में, डेज्ड फेस यानी numbness on face due to shock. तो उसने एकदम से फिर होम्स ने वो ज़मीन पे पड़े हुए जॉन गैरेडेप को देखा, बहुत फ्लिंटली यानी बहुत गुस्से में देखा, और जॉन गैरेडेप का चेहरा कैसा था, बिल्कुल नम पड़ा था क्योंकि उसके माथे से पूरा खून निकल रहा था और वो बिल्कुल शॉक में था कि अरे मेरे साथ क्या हो गया। By the Lord, it is as well for you. If you had killed Watson, you would have not, uh, gone out alive out of this room alive. Now, sir, what have you to say for yourself? तो अब गुस्से में होम्स कहता है जॉन गैरेडेप से कि अगर आज तुमने वॉटसन को मार डाला होता ना तो तुम जिंदा बाहर वापस नहीं जाते इस रूम से। एंड सर, अब तुम्हें क्या कहना है अपने बारे में, what have you to say for yourself? तो ऐसा होम्स किसको बोलता है, जॉन गैरेडेप को, कि अब क्या करना है तुम्हें, क्या बोलना चाहते हो तुम अपने बारे में, बताओ जल्दी सब। He had nothing to say for himself. He had lay and scowled. उसके पास बोलने के लिए कुछ नहीं था क्योंकि उसका पूरा भांडा फूट गया था। वो बस वहां पे ले यानी जमीन पे पड़ा हुआ था, एंड स्काउल्ड यानी अपने एंग्री एक्सप्रेशन ऐसे देख रहा था कि अरे मैं पकड़ा गया। I leaned on Holmes's arm and together we looked down into the small cellar which had been disclosed by the secret flap. फिर उसके बाद धीरे से दोनों लीन करते हुए उस, अ, जो, अ, अंदर जो तय खाना है उसके अंदर वो लोग गए देखने कि आखिर उस सीक्रेट फ्लैप के अंदर था क्या। It was still illuminated by the candle which Evans had taken down with him. Illuminated यानी कि लाइटेंड, अभी भी रोशनी थी क्योंकि जो कैंडल इवांस किलर ने अंदर जलाई थी जाने के लिए वो अभी भी जली हुई थी, तो उनको क्लियरली अंदर रूम में सब दिख रहा था।
Our eyes fell upon a mass of rusted machinery. Rusted का मतलब क्या हुआ? जंग लगी हुई मशीन। तो उनकी आँखें किस पे पड़ी कि एक मशीन पड़ी हुई है, उस पर जंग लगी हुई है, और वहाँ क्या पड़ा है? ग्रेट रोल्स ऑफ पेपर, बहुत सारे पेपर ऐसे रोल पड़े हुए हैं वहाँ पे। अ लिटर ऑफ बॉटल्स, यानी कि, अ, बॉटल्स पड़ी हुई हैं वहाँ पे, लिटर माने कचरे कूड़े टाइप की used bottles. And neatly arranged upon a small table, और ये सारी चीज़ें एक टेबल पे पेपर, मशीन, बॉटल सब अरेंज करी हुई रखी हुई हैं। A number of neat little bundles, और छोटे-छोटे जैसे नोट होते हैं ना करेंसी के पैसे, वैसे बंडल्स के नोट ऐसे बहुत सारे वहाँ पे पूरे टेबल पे अरेंज करे हुए रखे हैं। A printing press, a counterfeiter's outfit, said Holmes. तो होम्स पता है, अरे ये तो कोई प्रिंट, प्रिंटिंग मशीन है, इससे कुछ चीज़ें प्रिंट होती है, और ये काउंटरफिएट है यानी a machine making fake currency note, अरे ये तो जाली नोट पैसे बनाने की मशीन है ये तो। Yes sir, said our prisoner, staggering slowly to his feet and then sinking into the chair. अब जो प्रिजनर है, जो हमारा जॉन गैरेड है, वो धीरे धीरे उठ के चेयर पे बैठता है और कहता है यस सर, ये वही मशीन है जो पूरा लंदन ढूंढ रहा है, नकली जाली की machine. The greatest counterfeit London ever saw, जो लंदन ने, लंदन की किसी पुलिस ने आज तक नहीं देखा और ढूंढना चाहते हैं इस मशीन को, ये वही मशीन है। That's Presbury's machine and those bundles of table are 2000 of Presbury's notes worth 100 each and fit to pass anywhere. तो कहता है कि ये जो नकली नोट मशानी, बनाने की जो मशीन है, ये प्रेसबरी की मशीन है, उस इंसान की मशीन है जिसको मैंने नाइट क्लब में मारा था। और जो पैसे आप देख रहे हैं वहाँ पे, ये 2000 प्रेसबरी के नकली करेंसी के नोट है, एक एक पैसा 100 करेंसी का है, वहाँ लंदन की करेंसी का है। और they are fit to pass anywhere, यानी कि ये कहीं पर भी पूरे लंदन में आप पास करोगे या चलाओगे तो ये चल जाएँगे, कोई पहचान नहीं पाएगा कि नकली नोट है। Help yourselves gentleman, call it a deal and let me beat it. और फिर वो क्या बोलता है, और अपनी खुद मदद करो, उठाओ और देखो, और चाहो तो मेरे साथ क्या करो, एक डील करो, हम दोनों डील कर लेते हैं, हम दोनों बहुत पैसे कमाएँगे। होम्स लाफ्ट, और शर्लॉक होम्स हंसने के, हाँ अब मैं तो जैसे क्रिमिनल के साथ मतलब डील करूँगा, ओके ऐसा नहीं हो सकता। We don't do things like that, Mr. Evans. There is no bolt hole for you in this country. You shot this man Presbury, did you not? Ho-, bolt hole का मतलब क्या होता है? A place where a prison, uh, where a pr-, person can escape and hide. यानी एक ऐसा होल या एक ऐसी जगह जहाँ एक पर्सन भाग के छुप सके। तो म-, होम्स कहता है नहीं मिस्टर इवांस, हम तुम्हारे साथ कोई डील नहीं करना चाहते, और इस पूरी दुनिया में अब कोई बोल्ट, अ, होल नहीं है, यानी कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ तुम छुप सकते हो, और तुमने प्रेसबरी को शॉट किया यानी शूट किया, तुम ही, तुम ही ने उसको मारा था, तुमने उस वक्त झूठ बोला था कि उसने तुम पर पहले वार किया था, ऐसा कुछ नहीं था, तुमने जानबूझ के उसको मारा है, तुमने उसका कत्ल किया है।
Yes sir, and I got 5 years for it, though it was he who pulled me on. तो वो कहता है हाँ मैंने उसको मारा और मुझे उसके लिए 5 साल की जेल भी हो चुकी है, लेकिन उसी ने मेरे को पहले पुल किया था, मैंने मेरे को पहले उसने झड़प स्टार्ट की थी लड़ाई। 5 years when I should have had a medal of the size of a soup plate. तो वो कहता है मुझे प्रेसबरी को मारने के लिए 5 साल की सज़ा मिली, जबकि उसको मारने के लिए तो मुझे एक बड़ा मेडल मिलना चाहिए जिसका एक सूप प्लेट के बराबर साइज हो उस मेडल का। यानी मैंने कितना बड़ा काम किया, मैंने एक क्रिमिनल को मार गिराया जो जाली नोट बनाता था, पूरे लंदन को बर्बाद कर देता वो अपने जाली नोट, नकली नोट फैला के। मैंने उसको मारा तो मुझे तो एक बड़ा मेडल मिलना चाहिए था सूप प्लेट के बराबर, लेकिन मुझे क्या मिला, मुझे उसके बदले 5 साल की जेल मिली। No living man could tell a Presbury from a Bank of England, and if I hadn't put him out, he would have flooded London with them. तो वो बो-, बताता है कि इंग्लैंड की कोई सी भी बैंक ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाती कि प्रेसबरी ने जो नोट बनाई है असली है कि नकली है, और अगर मैं उसको नहीं मारता तो वो पूरे लंदन में फ्लड कर देता, यानी पूरे लंदन में ये नकली नोट अपने फैला देता और लंदन डूब जाता, बर्बाद हो जाता नकली नोटों से। I was the only one in the world who knew where he made them. और इस पूरी दुनिया में सिर्फ मैं ही एक इंसान था जो जानता था कि वो अपने ये नोट कहाँ बनाता है, यानी यहाँ इस कमरे में नीचे तहखाने में बनाता था। Can you wonder what I wanted to get to the place? And can you wonder that when I found this crazy boob of bug hunter with the queer name squatting right on the top of it and never quitting his room, I had to do the best I could to shift him. Maybe I would have been wiser if I put him away. तो वो बोलता है आप वंडर क्या आप सोच भी सकते हैं कि मैं कितनी मुश्किलों से इस प्लेस तक आया हूँ, यहाँ पहुँच पाया हूँ। एंड फिर जब मैं यहाँ आया तो मुझे क्या पता चलता है कि एक bug hunter, bug hunter a person who is interested in insects, यानी एक बेवकूफ़ सा इंसान जो कीड़ों में इंटरेस्टेड है, ये नाथन गैरिडेब, ये ओकड़ू बैठा हुआ है, यानी कि बिल्कुल इस जगह पे कुंडली मार के बैठा हुआ है, यहाँ से इस कमरे से निकलता ही नहीं था। मैंने कितनी और नॉट क्विटिंग इस रूम, यानी इस, इस रूम से निकलना ही नहीं चाहता था वो, और मैंने अपना सब पूरा बेस्ट करा उसको यहाँ से शिफ्ट करने के लिए, वो कर लेता मैं, या सबसे अच्छा सबसे इंटेलिजेंट काम मैं यही करता कि I would have put him away, यानी इसको भी मैं शूट कर देता और यहाँ से सब निकाल के सामान ले जाता, तो आज मैं यहाँ पे फंसता ही नहीं, मैंने इसको मारा ही नहीं नाथन गैरेडेब को। It would have been easy enough, but I am soft hearted guy that can't begin shooting unless the other man has a gun also. तो वो कहता है मैंने नाथन गैरेडेब को इसलिए नहीं मारा क्योंकि मा-, इसलिए नहीं मारा क्योंकि मेरा दिल बहुत साफ है, मैं एक बुढ़े आदमी को नहीं मारना चाहता था खुद से, क्योंकि मैं किसी पर पहले शूट नहीं करता जब तक सामने वाले के पास गन ना हो, इसलिए मैंने नाथन गैरेडेब को नहीं मारा, नहीं तो मैं इसको मार देता तो मेरे लिए सब ईजी रहता। But say Mister Holmes, what have I done wrong anyhow. फिर वो कहता है फिर बताओ मिस्टर होम्स मैंने क्या गलत किया, एक इंसान को मैंने मारा था, उसकी मुझे 5 साल की सज़ा मिल गई।
I have not used this plant, ये जो प्लांट है, ये जो मशीन आप देख रहे हो जाली नोट बनाने की, मैंने एक बार भी यूज नहीं करी है। I have not hurt this old stiff, और ये जो ओल्ड बुड्ढा आदमी है नाथन गैरेडेब, मैंने इसको भी कुछ नहीं किया। Where do you get me, आप मुझे गलत कहाँ साबित करोगे पुलिस के सामने, क्या किया है मैंने? Only attempted murder so far as I can see, said Holmes. तो होम्स बोलता है तुमने कुछ नहीं किया, बस तुमने एक मर्डर अटेम्प्ट किया है जहां तक मुझे अभी दिख रहा है। प्रेसबरी का मर्डर तुमने किया था क्योंकि तुम्हें पता था कि वो जाली नोट बनाता है और सिर्फ तुम्हें पता थी उसकी मशीन, तुमने उसको मार डाला ताकि उसका पूरा बिजनेस सेटअप तुम ले लो। But that's not our job, they take that at the next stage. तो वॉटसन कहता है कि ठीक है ना, इसने जो किया किया ठीक है, पर अब ये हमारा जॉब नहीं है। They take us to the next stage, यानी कि अब पुलिस वाले आएंगे और उसको नेक्स्ट स्टेज पे ले जाएंगे। हमारा काम तो केस सॉल्व करना था, चोर को फांसी के फंदे तक या पुलिस के जेल तक पहुंचाना पुलिस का काम है। What we wanted at present was just you sweet self. तो होम्स कहता है अब इस वक्त हमें क्या चाहिए, सिर्फ तुम प्यारे, तुम हमें चाहिए बस, तुम आप अपने आप को पुलिस के पास चलो। Please give the yard a call Watson, it won't be entirely unexpected. तो वॉटसन को बोलता है वॉटसन जल्दी से कॉल करो यार्ड में, यार्ड में यानी पुलिस स्टेशन में जहाँ पे उसका फ्रेंड था पुलिस ऑफिसर, और उन लोगों के लिए ये बिल्कुल भी अनएक्सपेक्टेड नहीं होगा, यानी इसको देख के बिल्कुल भी वो लोग शॉक नहीं होंगे क्योंकि ये तो वैसे ही उर्फ इवांस उर्फ मोरक्रॉफ्ट ना जाने क्या क्या तुम्हारे नाम है। तो पुलिस को फोन लगाओ Watson. So those were the facts about killer Evans and his remarkable invention of the Garridebs. तो अब यहाँ पे वॉटसन स्टोरी खत्म होने पे और यहाँ पे वॉटसन बताते हैं तो ये थे फैक्ट्स, ये थी सच्चाई किलर इवांस के बारे में और उसका ये बढ़िया सा उसने जो तीन गैरेडेब्स का जो इन्वेंशन जो फालतू की स्टोरी बनाई थी, ये थी उसकी कहानी। We heard later that our poor old friend never got over the shock of his dissipated dreams. Dissipated यानी डिसअपियरिंग, यानी जो चीज़ गायब हो गई। बाद में होम्स एंड वॉटसन को पता लगता है कि जो पुअर नाथन गैरेडेब था, बेचारे की आंखों में सपने थे कि पाँच मिलियन मिलेंगे, मैं अपना नया कलेक्शन बनाऊंगा, उसको शौक मिल गया था। क्यों? क्योंकि उसकी ड्रीम्स, उसके जो सपने जैसे कहीं बिखर गए थे जब उसको ये पूरा मैटर पता चला। When his castle in the air fell down, it buried him beneath the ruins. ऐसा लगा कि उसके सपनों का महल जब टूटा तो वो उसके नीचे ही दब गया, धंस गया। He was last heard of at a nursing home in Brixton. और ब्रिक्सटन नाम की जगह में एक नर्सिंग होम में, एक हॉस्पिटल में उसके बारे में आखिरी बार सुना गया था, क्योंकि तब से वो इतना बीमार हो गया अपने शौक में कि वो वहीं हॉस्पिटल में रहता था।
It was a glad day at the yard when the Presbury outfit was discovered. अब यार्ड यानी पुलिस स्टेशन में और लंदन की पुलिस में एक ग्लैड यानी उस दिन बहुत एक हैप्पी दिन था जब पुलिस को क्या मिली, प्रेसबरी आउटफिट, यानी ये वो मशीन का नाम था जो जाली नोट बनाती थी। तो ये बड़ी खुशी का दिन था जब ये लंदन की पुलिस को ये मशीन मिल गई। Though they knew that it existed, they had never been able after the death of the man to find out where it was. तो लंदन की पुलिस को मालूम था कि प्रेसबरी की मशीन कहीं एग्जिस्ट करती है, है एक जाली मशीन की नोट, पर वो कहीं कभी ढूंढ नहीं पाए क्योंकि उस मैन की डेथ हो गई थी, प्रेसबरी को मार दिया था इवांस ने, जॉन गैरिडेब ने, तो उनको कभी नहीं मिल पाई थी। Evans had indeed done great service and caused several worthy CID men to sleep the sounder. तो इवांस, हमारे जॉन गैरिडेब और जॉन गैरिडेब ने एक बहुत ग्रेट सर्विस करी है फाइनली एक पूरी करके कि हमको ये पूरी मशीन मिल गई और जो सीआईडी मैन थे लंदन के, अब शायद साउंडर स्लीप यानी चैन की नींद सोएँगे क्योंकि आज फाइनली उनको ये प्रेसबरी आउटफिट मशीन मिल गई है, नकली नोट बनाने की मशीन मिल गई है। For the counterfeiter stands in a class by himself as a public danger, क्योंकि ये जो काउंटरफिएटर है, ये जो नकली नोट मशा-, बनाने की मशीन है, ये पब्लिक के लिए बहुत बड़ा डेंजर है क्योंकि अगर नकली नोट किसी कंट्री के इकोनॉमी में फैल गए तो वो इकोनॉमी ख़त्म, बर्बाद हो जाएगी, तो लंदन बर्बाद हो जाता अगर ये नोट निकल जाते मार्केट में। They would willingly have subscribed to the soup plate medal of which the criminal had spoken, but an unappreciative bench took a less favorite view and the killer returned to those shades from which he had just emerged. तो यहाँ पे एक बड़ी, अ, हँसी मजाक की बात कर रहे हैं डॉक्टर वॉटसन। वॉटसन कहते हैं वो सूप प्लेट वाले साइज के मेडल के बारे में, अ, जो बात करी थी हमारे किलर इवांस ने, वो डेफिनेटली, अ, उसको सब्सक्राइब करते, डेफिनेटली उसको देते, जिस बारे में, अ, किलर इवांस ने बात करी थी कि मुझे तो मेडल मिलना चाहिए। But an unappreciative bench, bench का मतलब होता है कोई शो, कोई शो देखने जाते हैं ना अपन वो, लेकिन जो पूरा शो था, जो पूरा मैटर था, वो अनअप्रिशिएटिव था, लोगों को ज़्यादा पसंद नहीं आया क्योंकि कहीं ना कहीं ऑब्वियसली इवांस एक क्रिमिनल ही था, उसको कोई मेडल तो देता नहीं। ये लोगों को लेस फेवरेट पसंद नहीं आया लोगों को किलर इवांस के बारे में, तो उसको कोई मेडल नहीं दिया। और finally the killer return to those shades from which he had just emerge, तो किलर को वापस वहीं भेज दिया गया, उसी जेल में, उसी प्रिजन में जहाँ से वो जस्ट इमर्ज, यानी जहाँ से वो इतने पाँच छः साल रह के ऑलरेडी आया था, जहाँ से वो भाग निकला था। तो यहाँ पे ख़त्म होती है हमारी स्टोरी और केस सॉल्व्ड।
So children, here we come to the end of this session. I hope आपको पूरी स्टोरी अच्छे से समझ में आई होगी। ये स्टोरी पूरे थ्री पार्ट्स में है, वन टू एंड थ्री, तो किसी को भी मिस करना, देखना मत मिस करिएगा। आप चाहें तो यूट्यूब पे अगर वीडियोस ना मिले तो हमारी वेबसाइट पे जाइए which is magnet brains dot com. जैसे आप वेबसाइट पे जाएंगे इस तरीके का आपको पेज दिखेगा। यहाँ पे आपकी जो स्नैपशॉट्स बुक है उसका ऑप्शन अलग से दिया है और यहाँ पे हॉर्नबिल का। अगर आपको स्नैपशॉट्स के वीडियोस देखने हैं तो उस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने लिस्ट ऑफ वीडियोस आएंगी। फॉर एग्जाम्पल आपने चैप्टर वन पे क्लिक किया, जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने मेरा वीडियो प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। और Magnet Brains ने अपना एक हिंदी चैनल भी स्टार्ट किया, so do not forget to subscribe this channel और अपने फ्रेंड्स में ये इन्फॉर्मेशन शेयर करना मत भूलिए, क्योंकि Magnet Brains आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, अ, आपको एजुकेशन प्रोवाइड करता है, ऑनलाइन एजुकेशन बिना एक रुपए चार्ज करे हुए भी। So spread this amongst your friends and do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.